हेलो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज की रेसिपी है जो काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है, तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा। और उसके लिए हमने लिया है दस बादाम। बड़े बादाम को हमने रात भर पानी में फूलने के लिए रख दिया था। अगर आपके पास टाइम हो तो ज़रूर इसे रात भर के लिए भिगोइएगा। अच्छा से ये रात भर में फूल जाती है और ये इसके छिलके हैं जो उतार लेना है। और देखिए हमारे सारे छिलके हैं इसे वो साफ़ कर लिया है। और एक मुट्ठी हमें काजू ले लिया है और ये सारी चीज़ों को हम पेस्ट बना के तैयार करेंगे। इस तरह से दरदरा बना लिए। और इसके लिए हमें और चीज़ें की ज़रूरत पड़ेगी जो हमने अदरक लिया है एक चम्मच। इससे क्या हुआ कि ठंड में हमें सर्दी जुकाम से बचाव होगा, इसलिए हमने अदरक लिया। और 500 ग्राम gajar को हमने कद्दूकस कर लिया, अच्छे से पानी से धो के छील के इसे कद्दूकस करके तैयार कर लिया है। अब इसे छोटा सा एक काम करेंगे, उसके लिए हमने एक चम्मच देसी घी लिया है। आप चाहे तो इसे कोई भी कुकिंग ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में बनाने से क्या होगा कि टेस्ट इसका काफ़ी अच्छा होगा। और सर्दियों में घी खाने के बहुत फ़ायदे हैं, ऐसे भी तो कभी भी घी खाया जा सकता है, लेकिन सर्दी में घी खाए तो काफ़ी अच्छा होता है हमारे हेल्थ के लिए। और सबसे पहले इसमें अदरक को डालकर अच्छे से भूनेंगे, क्योंकि अदरक में थोड़ी सी कड़वापन होता है, तो इसे भूनने से क्या होता है, इसका टेस्ट है जो अच्छा हो जाएगा। तो इसे हम थोड़ा सा इसे मतलब हल्का लाल हो जाए तो इसको भूनकर तब तक इसके बाद डालेंगे इसमें gajar. gajar को लच्छे है ना, इसे हम अच्छे से इसे मिक्स करके एक आध डेढ़ मिनट तक इसे अच्छे से भून लेंगे। हमें gajar को बिल्कुल भी गलाना नहीं है इस रेसिपी में, हमें gajar को लच्छे की तरह ही रखना है, लच्छे लच्छे दिखने में लगे इस तरह से। तो हमारा जो gajar है वो ऑरेंज कलर का, रेड वाली gajar से भी बन सकती है। तो दो मिनट के लिए इसे हमने ढक के पका लिया ताकि जो gajar है उसका कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। हमें gajar को बिल्कुल भी इसमें नहीं गलाना है, बस इसका कहें तो हम इसे आधा पका लिए हैं, इसका कच्चापन है वो ख़त्म कर दिए हैं। इसी तरह से फिर चलाते हुए से दो मिनट तक हमने अच्छे से भून लिया है। इसके लच्छे हैं ना जो अच्छे से घी में भून गए। अब हमने लिया है मलाईदार, हमने दूध लिया है मलाई वाली। आप चाहें तो बिना मलाई भी ले सकते हो, लेकिन मलाई से बहुत ही क्रीमी और गाढ़ी बनके तैयार होगी। तो इसे हमने 500 ग्राम हमने मलाई वाली दूध डाल दी है और इसे हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। देखिए एक उबाल बढ़िया सा इसमें आ रहा है, तो हम gajar का हलवा नहीं बना रहे, कोई मिठाई वगैरह नहीं बना रहे हैं, तो इसीलिए हमें ज़्यादा gajar को नहीं चलाना है या लच्छे को हमें नहीं तोड़ना है। तो ये जो हमारा बादाम और काजू का जो पेस्ट है उसे हमें अच्छे से डाल देना है ताकि इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और जो बादाम है और काजू है वो अच्छे से इसमें क्रीमी गाढ़ीपन ला सके। तो इसी के साथ इसमें जाएगा मीठे के लिए शक्कर। आपको अगर मीठा खाना पसंद नहीं है, शक्कर का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो गुड़ भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
या फिर देसी खांड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमें शुगर इसमें ऐड किया है। और अगर आपको मतलब चीनी से कोई भी दिक्कत हो तो आप इसे हटा सकते हैं, गुड़ में भी इसे बनाया जा सकता है। और इसी के साथ में हमें डाला है आठ से दस केसर के धागे और कुछ किशमिश, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है और सर्दियों में हमें किसी न किसी रूप से खाना चाहिए। तो बस ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया और ये जो हमारे gajar है, ये देखिए लच्छे में ही है तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसके बाद इसमें और भी चीज़ें ऐड करेंगे, वो है गाढ़ी मलाई। तो हम इसमें डाल रहे हैं तीन से चार चम्मच खाने वाले चम्मच से गाढ़ी मलाई। इससे क्या होगा, जो तुम हमारा पेस्ट की तरह जो बनेगा ना मलाईदार gajar ka kheer, जो एकदम क्रीमी बन के तैयार होगा।
Gajar ka kheer जब खाएँगे तो लगे कोई मिठाई खा रहे हैं, एकदम स्वीट डिश बन के तैयार हो जाती है। तो आपने gajar की हलवा मिठाई तो बहुत बार खाए होंगे फ्रेंड्स, एक बार इसका खीर बना के देखिए बहुत टेस्टी लगती है। दो हमने हरी इलायची डाल दिया ताकि इसका टेस्ट है और भी बढ़िया आ जाए। और इसे गर्मा गर्म इसे सर्व करें। आप चाहें तो खीर को पतला रख सकते हैं या फिर गाढ़ा भी रख सकते हैं। तो इसी के साथ दो इलायची को भी इसमें डाल दिया है फ्लेवर के लिए। अगर आपको पसंद है तो इसे ज़रूर ऐड कीजिएगा, इसको स्वाद है जो और भी बढ़िया कर देता है। तो ये हमारी gajar ka kheer है जो बन के तैयार हो गया। इसे गर्मा गर्म खाइए, बच्चे बड़े सभी इसे कटोरियाँ चाट चाट कर खाएंगे, क्योंकि ये gajar की खीर के स्वाद में एकदम मिठाई वाला स्वाद है जो खाते ही मुंह में घुल जाएगी। एकदम अलग सा इसका टेस्ट लगेगा जो आपको बेहद ही भाएगा और भर भर के सब खाएंगे। और इसमें भर भर के आयरन कैल्शियम प्रोटीन भी पाए जाते हैं जो हमारे सेहत का भरपूर ख्याल रखता है फ्रेंड्स। तो आप इसे बनाकर इंजॉय करें और इसे गर्मा गर्म खाइए, बहुत ही लजीज लगता है खाने में। और मेरी आज की रेसिपी आपको अगर पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। अच्छी अच्छी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, और कमेंट करके बताएं कि हमारी आज की gajar की खीर आपको कैसी लगी। Bye friends.